Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के इस स्पेशल सेशन पे। और आज का स्पेशल सेशन हमारा कंप्लीटली इस बात पर बेस्ड है कि अभी सात मई को जो NEET का आप एग्जाम देने वाले हो, NEET 2023 के लिए जो आप एग्जाम देने वाले हो, उस एग्जाम में आपको किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना है। सबसे पहले मैं आपको डिस्कस करूंगा कि हमारा एग्जाम स्ट्रेटेजी कैसा होगा, एग्जाम में पेपर कैसा आएगा, कितने मार्क्स का होता है, ये कंप्लीट चीज़ों पर डिस्कस करूंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम आज आपको Time Management पर भी बात करेंगे। देखिए क्या है कि जब भी कोई स्टूडेंट, आपने 2020 क्रिकेट देखा होगा, देखते होंगे बच्चे देखते हैं, मुझे अच्छी तरीके से मालूम है, तो आपने देखा होगा कि कोई प्लेयर कितना अच्छा है वो एक अलग मैटर होता है, और उस ड्यूरेशन पर, वो 20 ओवर के ड्यूरेशन पर कितना अच्छा परफॉर्म कर पाता है ये बिल्कुल अलग चीज़ होता है। आपने ये चीज़ निश्चित रूप से देखा होगा। एग्जैक्टली हमारा NEET का जो एग्जाम है, हम थ्री आवर में क्या परफॉर्म करते हैं वो तीन घंटा ही हमारा सारा चीज़ डिसाइड करता है। हम जितना प्रिपरेशन किए होते हैं उसको हम उस तीन घंटे में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे अच्छे मार्क्स गेन करने पर। तो आज मैं कुछ टेक्निकल चीज़ों पर आपसे डिस्कस करूंगा कि किन छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए। बाकी आपका खुद का भी प्लानिंग हो सकता है, ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है जो मैंने इतने साल में देखा है, वो आपके साथ में शेयर करूंगा। और आपकी अपनी खुद की भी प्लानिंग हो सकती है कि हमको ऐसा करना है, क्योंकि हम साल भर पढ़ने के दौरान इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपसे डिस्कस करूं कि हमारा एग्जाम पैटर्न होगा कैसे। देखो, हमारा जो एग्जाम का पैटर्न है उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 180 होगा, 180 प्रश्न आपको मिलेंगे। यहाँ पर 45 क्वेश्चन आपको मिलेंगे physics के, मैंने सॉल्व करना है। 45 क्वेश्चन आपको physics का सॉल्व करना है और 45 क्वेश्चन केमिस्ट्री का करना है और 90 क्वेश्चन बायोलॉजी, जिसमें 45 45 जूलॉजी और बॉटनी के क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। ओके, अब यहाँ पर आप देखो टोटल मार्क्स आपका 720 होगा। क्वेश्चन के पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं होंगे, आपको ये बात पता है कि पूरा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होगा। ओके, ऑफलाइन पेपर पर, ऑफलाइन मोड पर आप दोगे, पेन पेपर पर बेस्ड ये एग्जाम है, आपको पता है। आईआईटी जेई जैसे यह ऑनलाइन बेस्ड नहीं है, यह कंप्लीटली ऑफलाइन बेस्ड पेपर है। ये बहुत इनिशियल जानकारी है जो आप सबको पता है, फिर भी मैं आपसे एक बार शेयर करता हूँ। आपका एग्जाम ड्यूरेशन होगा थ्री आवर्स का। आपको थ्री आवर्स में physics के, केमिस्ट्री के और बायोलॉजी के तीनों क्वेश्चन पेपर को एक साथ सॉल्व करना होगा। यहाँ पर देखो, NTA ने 12 लैंग्वेज इसके लिए कंसीडर किया हो, तो आपने जब एग्जाम फॉर्म भरा होगा तो आपने अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लिया होगा कि किस लैंग्वेज से आपको इस पेपर को देना है, जिसमें इंग्लिश, हिंदी, असमिया, बंगाली, गुजराती ये सब लैंग्वेज हैं, आप तो उसको पहले से पता है।
यहाँ पर मार्किंग स्कीम क्या है, ये महत्व, महत्वपूर्ण बात है। Plus four marks for each correct answer. आप एक करेक्ट आंसर देते हैं तो आपको चार नंबर मिलेगा। एक करेक्ट, ये 180 क्वेश्चन नहीं ना, 180 मार्क्स है, ध्यान रखना। Number of question is 45, marks is 180, ठीक है। अरे सॉरी, सब मिला के यहाँ पर हमने लिखा है, ठीक ठीक, सब मिला के लिखा है 180, ठीक ठीक है, सही बोला मैं। टोटल मार्क्स 720 का होगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर के लिए आपको फोर मार्क्स मिलेगा और आप एक गलत आंसर कर लेते हैं तो माइनस वन उसमें निगेटिव मार्किंग होगा। मैं आगे आपसे डिस्कस करूंगा कि निगेटिव मार्किंग से बचने के लिए आपको क्या करना है, कैसे क्वेश्चन को आपको ध्यान में रखना है कि कब आंसर स्किप कर देना है, सब डिस्कस करूंगा मैं अभी। तो ये आपका मार्किंग स्कीम है। अब यहाँ पर देखो कि आपके जो क्वेश्चन पेपर में आपको जो मिलने वाला है, इसमें आपको physics में दो सेक्शन मिलेगा, section A section B. Section A में 35 क्वेश्चन होंगे जो कि कंपलसरी होंगे। कंपलसरी मीन्स आपको उन 35 क्वेश्चन को बनाना ही है। लेकिन सेक्शन बी में आपको जो 15 क्वेश्चन मिलेंगे उसमें एनी 10 आपको अटेम्प्ट करने हैं, पांच क्वेश्चन आपको छोड़ देना है। इस तरह से 10 इंटू फोर फोर्टी मार्क्स का होगा, 35 इंटू फोर वन फोर्टी होगा, टोटल 180 मार्क्स का आपका physics का पेपर होगा। इस तरह से, इसी तरह से केमिस्ट्री में भी आपको 35 कंपलसरी होगा, 15 में आपको सेलेक्ट करके एनी 10 बनाना है, ये भी हो जाएगा 180 मार्क्स का। इसी तरह से आपको बॉटनी में भी और इसी तरह से जूलॉजी में भी। ये लेटेस्ट न्यू पैटर्न है। पहले अपने को पूरे क्वेश्चन कंपलसरी होते थे, 45 क्वेश्चन कंपलसरी होते थे, लेकिन अभी आपको यहाँ से 35 और इसमें से अपने को सेलेक्ट करना होता है। पहले ओल्ड पैटर्न पर पूरे 45 क्वेश्चन हमको बनाने होते थे, अब आपको दो सेक्शन का आपको चॉइस दिया हुआ है। आपके सभी क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, ये मैं आपको बताया। तो इस तरह से आपको तीन घंटे में ये पेपर देना होता है। ये इनिशियल नॉलेज आप, आप सबको निश्चित रूप से होगा। चलिए अब हम बात करते हैं Time Management पर। देखो सबसे बड़ी बात जो होती है कि physics केमिस्ट्री बायोलॉजी में किससे करें शुरुआत। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन जो हमको क्लास लेते वक्त जब हम NEET का कोचिंग देते रहते हैं तो बच्चों से मैक्सिमम बार हमको ये पूछा जाता है कि सर कहाँ से मैं शुरू करूँ, मैं physics पहले बनाऊँ कि केमिस्ट्री पहले बनाऊँ कि बायोलॉजी पहले शुरू करूँ। तो देखो इसका ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि यहाँ से आप शुरू करो तो ज़्यादा अच्छा करोगे, इससे करो तो करोगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपको करना क्या है ध्यान से सुनो।
देखिए अभी मैं आपको बताऊंगा कि कितने स्टेज पर हमको इसको सॉल्व करना चाहिए। आप निश्चित रूप से बायो के स्टूडेंट हैं, NEET का एग्जाम दे रहे हैं। मैं समझता हूं, मैं तो physics का टीचर हूं, मुझे बायो का उतना नॉलेज नहीं है, लेकिन मैं जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है कि बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी के मैक्सिमम जो आंसर हैं वो डायरेक्ट फैक्ट पर होते हैं। कॉन्सेप्ट तो होता है बट वो आपको लर्न होता है कि इसका आंसर ये होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। ऐसा physics जैसे कोई न्यूमेरिकल नहीं है जिसको आप 10 मिनट तक सॉल्व किए फिर आप पहुंचोगे इसका आंसर सही आया गलत आया। तो मेरे हिसाब से आपकी अपनी पर्सनल, इसीलिए मैंने शुरुआत में कहा मैं आपसे जो भी डिस्कस कर रहा हूं वो कंप्लीटली मेरा अपना ओपिनियन है। आप अपने ओपिनियन को मेरे साथ आप कंपेयर कर सकते हैं, दोनों मैच करता है बहुत अच्छी बात है। अदरवाइज आपकी अपनी खुद की प्लानिंग हो तो दी बेस्ट, उससे अच्छा कुछ नहीं है जिसमें आप कंफर्टेबल होगे। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि आपको जिसमें डायरेक्ट आंसर ज़्यादा पता है, जैसे बायोलॉजी में आपको अच्छा, एक तो सबसे बड़ी बात होती है कि आपका कमांड किस में अच्छा है। एक बार क्वेश्चन पेपर को आप देखो, देखने के बाद आपको पता चल जाता है। तो मेरे हिसाब से आपको बायोलॉजी के वो क्वेश्चन आपको सबसे पहले सॉल्व करना चाहिए जो डायरेक्ट है। डायरेक्ट मतलब जिनका आंसर आपको 100% पता है कि यही होगा तो होगा, सीधा फैक्ट है वो, ज़्यादा आपको कोई सोचना दिमाग नहीं लगाना है, आपको लर्न है वो, आपको याद है। सेकंड नंबर में या तो आप केमिस्ट्री को करो या तो physics करो, लेकिन दोनों को करो तो एक बात ध्यान में रखना, किसी भी क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम टेकन है, क्योंकि एक बात हमेशा ध्यान रखना कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सेलेक्ट होना उस थ्री आवर्स पर, मैं आपको बोला ना कि ट्वेंटी ट्वेंटी के मैच में आप उस आवर्स पर कोई बैट्समैन कैसा प्ले करता है या बॉलर कैसे प्ले करता है, उस पर टीम का विनिंग कंडीशन डिसाइड होता है। एग्जैक्टली आप तीन घंटे में कितना अच्छा, आपको नॉलेज बहुत है, आपने बहुत पढ़ाई किया है, लेकिन उसमें तीन घंटे में आप क्या वहां पर रिप्रेजेंट करते हो, दैट इज योर रिजल्ट, ये आपका रिजल्ट होगा। इसलिए वहां पर अपने प्लानिंग को प्रॉपर पहले से करके जाओ कि प्रॉपर आपके पास प्लानिंग हो, इसके बाद मैं करूंगा करूंगा। तो जहां कोई भी क्वेश्चन आपको टाइम टेकन लगे, आप भूल रहे हो लगे, न्यूमेरिकल है लगे, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, वो क्वेश्चन को आप शुरुआत में तो स्किप कर दो। स्किप मतलब पूरा छोड़ना नहीं है, फिलहाल उसको छोड़ के आगे चले जाओ। तो यहाँ पर भी आपको सेकंड नंबर में केमिस्ट्री, थर्ड नंबर में physics कर लेना चाहिए। और यहाँ भी क्वेश्चन चाहिए कि जो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर है, जो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर है, ऐसे क्वेश्चन आपको सीधे सीधे करने चाहिए। जैसे मान लो आपको केमिस्ट्री में फार्मूले पूछे गए हैं, कुछ स्ट्रक्चर पूछा गया है जो आपको याद है सीधा सीधा, ये क्वेश्चन आप कर, पहले कर लो और बाद में फिर उसमें कोई लॉजिक है, कोई रीजनिंग का टाइप का क्वेश्चन है, कोई कैलकुलेशन है छोटा मोटा, उसको आपको करना चाहिए। तो ये मेरे हिसाब से ऐसा आपको ऑर्डर होना चाहिए। इसके बाद मैं आपसे डिस्कस करूं कि पहले किन प्रश्नों को बनाएं। अभी मैंने लगभग उसी बात पर डिस्कस किया कि पहले किन प्रश्नों को बनाएं। तो क्वेश्चन में जैसे हम पढ़ते जा रहे हैं क्वेश्चन को, तो पहले उनको बनाओ आप जिनका डायरेक्ट आंसर पता है। यही बात अभी मैं बताया जिसका डायरेक्ट आंसर पता है, ये क्वेश्चन आप पहले राउंड पर बनाओ, पहले राउंड पर डायरेक्ट आंसर वाले क्वेश्चन को बनाओ। दूसरे राउंड पर आप कॉन्सेप्ट वाले, जिनमें कुछ कॉन्सेप्ट हैं और प्लस छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स physics और केमिस्ट्री में, ये क्वेश्चन को आप दूसरे राउंड में बनाओ। और तीसरे राउंड में आप ये देखो कि डाउट, डाउटफुल जो क्वेश्चन है आपको, कि किसी क्वेश्चन के आंसर पर डाउट है, तो वहां पर क्या करना है, अपने को थोड़ा सा अलर्ट रहना है। शुरुआत में तो आपने उसको फर्स्ट राउंड में छोड़ दिया, सेकंड राउंड में छोड़ दिया आप उसको, कि अब थर्ड राउंड में आप क्वेश्चन को अगेन देखो और ऐसे क्वेश्चन पर आप सोचो कि इसका आंसर ये हो सकता है कि ये हो सकता है। इस प्रकार से जब आपको चारों आंसर में से कोई भी दो आंसर में 50-50% का चांस हो, तब आप थोड़ा बहुत चांस लो। और बिल्कुल ब्लाइंड है, कहीं से आंसर का कुछ भी नहीं पता चल रहा है, ना ए पता ना बी पता ना सी पता, तो मेरा सजेशन है आप ऐसे प्रश्नों से बचो, उनको छोड़ दो, स्किप कर दो, क्योंकि फिर आपको निगेटिव मार्किंग की तरफ ले जाएगा। तो दो राउंड में आप प्रॉपर अपने क्वेश्चन को बना लो और तीसरे राउंड के लिए डाउटफुल के लिए आप वहीं एग्जाम सेंटर में थोड़ा सोचो और पेशेंस के साथ उसको अटेम्प्ट करो। ओके, वो आप वहीं डिसाइड कर पाओगे, यहाँ से मैं उस पर कुछ भी बात नहीं कर पाऊंगा। नेक्स्ट देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कितने चक्र में पूरा करें, तो मैंने पीछे बता दिया, तीन चक्र मैंने बताया। जैसे यहाँ पर मैं ये यही चीज बताया कि किन किन प्रश्नों को पहले बनाना चाहिए, पहले किन प्रश्नों को बनाएं, तो वही चक्र है, थ्री साइकिल पर हमको बनाना चाहिए। थ्री साइकिल पर कितने चक्र पर, थ्री साइकिल, जो मैं पीछे बताया, ये थ्री साइकिल पर अपने को क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना चाहिए। Direct answer, calculation based answer and after that doubtful question, ये तीन चक्र पर अपने को क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने चाहिए। और इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने वाला हूं, ऋणात्मक मूल्यांकन, ये मूल्यांकन है भाई ना, ये थोड़ा हिंदी टाइपिंग में ऐसा लिखा गया है, ये मूल्यांकन है। तो मूल्यांकन, ऋणात्मक मूल्यांकन से आपको बचना है, निगेटिव क्वेश्चन, निगेटिव मार्किंग से आपको बचना है, क्योंकि मैंने कई बार देखा है, मेरा एक्सपीरियंस है कि कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, खासकर physics में, अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, अरे physics का तो मेरा कुछ भी क्वेश्चन नहीं बना, मैं तो आठ ही क्वेश्चन बना पाया, दस ही क्वेश्चन बना पाया, उसके बाद इधर उधर इधर उधर करके क्वेश्चन मार के आ गए, तुक्का मार के आ गए। बाद में पता चला कि जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री अच्छा बना था, physics में बहुत सारे क्वेश्चन निगेटिव मार्किंग हो गए, अब हम थोड़े मार्क्स से चूक गए, तो खराब बनता। कोई जरूरी नहीं है कि आपको चारों सब्जेक्ट में बैलेंस के साथ आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे। ऐसा भी मालूम है कि बायो के स्टूडेंट physics में थोड़ा इस तरह का प्रॉब्लम फेस करता है, तो थोड़ा अपने उस एक्साइटमेंट को बचा के रखना है, कंट्रोल करके रखना है एग्जाम में, कि कई बार मैंने देखा है कि लास्ट मोमेंट में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनाया करके फटाफट फटाफट मार दिया, रहने दो, मैं तो कई बार ऐसे बच्चे देखे हैं जिसने सात आठ क्वेश्चन physics में अटेम्प्ट किया और बहुत अच्छे मार्क्स से सेलेक्ट हो गया, क्योंकि जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री अच्छा बना के आए थे। नहीं तो यहाँ लालच में physics तो मेरा अच्छा नहीं बना करके उसमें बहुत सारे क्वेश्चन को तुक्का मार दिया और सब गलत हो गया। तो मेरा सजेशन है कि निगेटिव मार्किंग से आप जहाँ तक हो सके बचो। हाँ, जहाँ पर बिल्कुल 50% 50% का डाउट है, ए या सी में से कोई एक होगा। कई बार हमको जब सही आंसर नहीं पता रहता तो गलत आंसर की तरफ जाना चाहिए कि भाई इसका आंसर ए तो नहीं हो सकता, इसका आंसर बी तो नहीं हो सकता, इतना मैं श्योर हूं। तो कई बार हमको सही आंसर नहीं मिलता तो गलत आंसर डिसाइड कर लेना चाहिए कि भाई गलत तो मैं श्योर हूं, ये नहीं हो सकता। तो वहां पर थोड़ा बहुत चांस लिया जा सकता है और मैं तो उसके लिए भी मना करता हूं। फिर भी कई बार ऐसा दो चार प्रश्नों के लिए लेना पड़ता है, तो यहाँ पर आपको निगेटिव मार्किंग से बचना है। तो ये मैंने कुछ प्लानिंग आपके साथ में शेयर किया। हालांकि मैं एक चीज़ बताऊं आपको, ये तो मैं एग्जाम है, अपने स्टूडेंट्स को इन चीज़ों के लिए थोड़ा सा अलर्ट कर दो करके मैंने ये वीडियो बनाया आपके लिए। लेकिन फाइनली आपकी जो प्लानिंग होती है, मैं बहुत फैक्ट बात करने वाला टीचर हूँ, कभी हवा में बात नहीं करता। सबसे बड़ी प्लानिंग होती है वो खुद की होती है। हर इंसान का अपना एक पर्सनल स्ट्रेटजी होता है। हम लोग तो केवल आपको गाइड करते हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, और बहुत बार ऐसा होता है कि आपकी प्लानिंग हमारी प्लानिंग को मैच करता है, मुझे पता है, प्रॉपर उसको मैच करता है, इसलिए क्या है हम आपसे ये बात शेयर कर रहे हैं, तो आप उसको अपने साथ में और उसको कोरिलेट कर लीजिए। हम दोनों एक जैसे हैं तो बेस्ट हंड्रेड परसेंट वही प्लानिंग सही है। थोड़ा सा मिसमैच हो रहा है तो देख लीजिए आप किस में कंफर्टेबल हैं और उसी हिसाब से आपको वर्क करना है। तो सात मई का पेपर आप बहुत अच्छे से दो। Okay, wish you all the best, thank you.